नमस्कार दोस्तों, क्या कांग्रेस से गठबंधन करके 2024 में Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाएँगी बसपा सुप्रीमो Mayawati? जी हां मित्रों, आप सभी जानते हैं कि लोकसभा चुनाव नजदीक है और इसी को देखते हुए तमाम राजनीतिक पार्टियों ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। इस बार मोदी को और बीजेपी को कड़ी टक्कर देने के लिए कांग्रेस पार्टी के Rahul Gandhi जमकर मेहनत कर रहे हैं। लेकिन आप सभी जानते हैं कि दिल्ली की सत्ता हासिल करने के लिए किसी भी पार्टी को उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सीटें जीतना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन जहां तक कांग्रेस पार्टी की उत्तर प्रदेश में बात करें तो कांग्रेस पार्टी आपको बता दें कि कोई खास मजबूत उत्तर प्रदेश में नहीं है, क्योंकि यहाँ बसपा सुप्रीमो Mayawati, Akhilesh Yadav और अन्य राजनीतिक दल ऐसे हैं जो उत्तर प्रदेश की सियासत में अपना बड़ा दबदबा रखते हैं। और इसी को देखते हुए Rahul Gandhi ने Akhilesh Yadav और Mayawati को अपनी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन इन दोनों नेता में से कोई भी उनकी यात्रा में शामिल नहीं हुआ। और जहां तक बात है कांग्रेस और बसपा के गठबंधन की, तो बीएसपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने कहा था कि अगर विपक्षी कांग्रेस का महागठबंधन होता है तो इसमें अगर बहन जी को प्रधानमंत्री पद का दावेदार घोषित किया जाता है तब तो वह विपक्षी गठबंधन में शामिल होंगे, नहीं तो अपने ही दम पर चुनाव लड़ेंगे। वहीं Akhilesh Yadav ने कहा कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ अगर हमें कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश और उत्तराखंड में लोकसभा की सीटों के साथ गठबंधन करती है तब वो इस शर्त पर गठबंधन करेंगे। तो कहीं ना कहीं इन दोनों पार्टियों ने आपको बता दें कि Rahul Gandhi की मुश्किलें बढ़ा दी हैं और सीधे संकेत दिए हैं कि वो Rahul Gandhi की कांग्रेस पार्टी से उत्तर प्रदेश में तो गठबंधन करना नहीं चाहते हैं। क्या आपको बता दें कि बीजेपी को हराने के लिए सभी राजनीतिक दलों को साथ आना चाहिए, क्योंकि एक मजबूत महागठबंधन ही बीजेपी को उखाड़ फेंक सकता है। आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।